हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताएंगे भाई आप अपने WhatsApp को कैसे अपडेट कर सकते हैं। भाई WhatsApp को अपडेट करना बहुत ज़रूरी होता है। WhatsApp को अपडेट नहीं करोगे तो WhatsApp के अंदर जो भी नए नए फीचर्स आएंगे वो आपको नहीं मिलेंगे, क्योंकि जब ऐप अपडेट होती है तभी नए फीचर उसके अंदर ऐड होते हैं। तो अगर आपने किसी और का WhatsApp देखा है, उसमें कुछ अलग फीचर दिख रहे हैं और वो फीचर आपके WhatsApp में नहीं दिख रहे हैं, तो भाई WhatsApp को आपको अपडेट करना होगा। तो हम आपको बताते हैं कैसे अपडेट करना है। भाई वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। चलिए भाई WhatsApp को अपडेट करने के लिए आपको जाना होगा अपने फ़ोन के प्ले स्टोर के ऊपर, ठीक है, ऊपर मतलब अंदर जो भी समझो आप। प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद भाई यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन आता है, इसके अंदर WhatsApp सर्च कर लेना है, आपको WhatsApp लिख देना है, ठीक है। एक दो वर्ड लिखते ही आ जाता है, यहाँ पे WhatsApp आ जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर इस तरह से आएगा। अगर आपके में ओपन आ रहा है तो उसका मतलब अभी आपके फ़ोन में वो अपडेट नहीं आया है। अगर यहाँ पर अपडेट आ रहा है तो फिर आपको अपनी ऐप को अपडेट कर लेना है। जैसे ही अपडेट के ऊपर दबाओगे अपडेट शुरू हो जाएगा, पर आपके फ़ोन के अंदर भाई नेट होना चाहिए या फिर वाईफाई से आपका फ़ोन कनेक्ट होना चाहिए। दोनों कंडीशन के अंदर आपकी ऐप अपडेट होगी, बिना नेट के या वाईफाई के ऐप अपडेट नहीं होती है। तो भाई नेट या चेक कर लेना नेट है या नहीं, तब अपनी ऐप को अपडेट कर लेना। अपडेट करते ही आपके फ़ोन में जो भी नया फीचर आया होगा आपकी WhatsApp के अंदर भी ऐड हो जाएगा। तो वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.